Hi guys, welcome to talk and tips. My name is Amarendra Kumar. दोस्तों, जब भी आप इंटरनेट पर कुछ भी सर्च करते हैं तो आप देखे होंगे कि उस वेबसाइट्स के डोमेन नेम के पहले आपको एक छोटा सा लॉक दिख जाएगा, या लॉक के अलावा आपको कुछ इस तरह का सिंबल दिख जाता है, या आपको वहाँ पर मिल जाएगा your connection to this site is not secure, कुछ इस तरह लिखा आपको मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों, आप किसी भी वेबसाइट्स के डोमेन नेम के पहले आप देखे होंगे कि HTTP या HTTPS लिखा रहता है। तो आखिर ये HTTP या HTTPS क्या है, इस वीडियो में इसके बारे में जानेंगे। और दोस्तों, इसके बारे में आपको जानना भी ज़रूरी है। अगर इसके बारे में आप नहीं जानते हैं कि HTTP और HTTPS क्या होता है तो इंटरनेट पर आपका कभी भी डेटा hack हो सकता है, कभी भी आपका डेटा चोरी हो सकता है। तो आप इस वीडियो में बने रहिए। ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइज, आपने देखा होगा जब भी आप अपने फ़ोन या लैपटॉप के ब्राउज़र से कुछ भी टाइप करते हैं और जैसे ही सर्च करते हैं तो किसी भी वेबसाइट के पहले आपको HTTP या HTTPS दिख जाएगा। तो हम यहाँ एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले HTTP के बारे में जान लेते हैं। तो HTTP का pura naam है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र protocol, और यह एक तरह का protocol है जो हमारे वेब ब्राउज़र से वेब सर्वर के बीच कम्युनिकेशन का काम करता है, यानी ये दोनों को आपस में जोड़ता है। मान लीजिए आप अपने फ़ोन के ब्राउज़र में किसी ऐसे वेबसाइट को ब्राउज कर रहे हैं जो HTTP protocol पर काम करती है, तो आप यहाँ से इस वेबसाइट के अंदर आप अपना जीमेल और पासवर्ड को इंटर कर कर फिर लॉगिन करेंगे तो यहाँ से जो भी डेटा जाता है, मान लीजिए आप लॉगिन नहीं करते हैं, कुछ भी ऐसे न्यूज़ वगैरह पढ़ रहे हैं या ए, कुछ पेमेंट करते हैं, तो यहाँ से जो भी डेटा जाएगा वो अनइनक्रिप्टेड जाता है। यहाँ पर जो भी डेटा ट्रांसफ़र होता है वेब ब्राउज़र और वेब सर्वर के बीच, तो इसमें कोई भी सिक्योरिटी नहीं लगा होता है, सीधा प्लेन फॉर्मेट में ही उस सर्वर के पास जाएगा और फिर सर्वर से डेटा होकर हमारे वेब ब्राउज़र में आएगा। तो इस तरह जो ये डेटा ट्रांसफ़र होता है, अगर कोई हैकर चाहे तो भाई बीच में ही उसे रीड कर सकता है, बीच में ही hack कर सकता है और जो भी डेटा है वो चुरा सकता है। तो इस कारण से HTTP को अनसिक्योर protocol माना गया है, क्योंकि यहाँ जो भी डेटा ट्रांसफ़र होता है सीधा प्लेन फॉर्मेट में ही होता है, यहाँ किसी तरह का encryption नहीं लगा होता है। सो गाइज, अब HTTPS के बारे में जान लेते हैं। तो इसके लास्ट में S लगा है, इसका मतलब है सिक्योर, और इसका pura naam है हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफ़र protocol सिक्योर, और यह एक सिक्योर protocol है। मान लीजिए आप किसी ऐसे वेबसाइट के ऊपर कुछ भी सर्च करते हैं, ब्राउज करते हैं जो HTTPS protocol पर काम करती है, और यहाँ पर आप कुछ भी अपना कार्ड डिटेल या अपना जीमेल वगैरह देते हैं, तो यहाँ से जो भी डेटा वेब सर्वर के पास जाता है वो incrypted जाता है, इनक्रिप्ट होके जाता है। तो अगर हैकर चाहे तो बीच में उसे hack नहीं कर सकता, क्योंकि जो भी डेटा ट्रांसफ़र हो रहा है वो incrypted है, वो एक खास कोड में ट्रांसफ़र हो रहा है, और वेब सर्वर से जो भी डेटा हमारे वेब ब्राउज़र में आता है वो भी इनक्रिप्ट होके आता है। तो इस तरह यह एक तरह का सिक्योर protocol है और आजकल जितनी भी विश्वसनीय वेबसाइट हैं वो सारे H T T P S protocol पर ही काम करती हैं। सो गाइज, अब से आप कुछ भी ब्राउज करिएगा तो आप देख लीजिएगा कि जो आप वेबसाइट्स को ब्राउज कर रहे हैं वो किस protocol पर काम कर रही है, H T T P S protocol पर काम कर रही है या H T T P protocol पर काम कर रहे हैं। दोस्तों, यहाँ पर एक प्रश्न बनता है कि आखिर अभी भी कुछ वेबसाइट्स क्यों H T T P protocol पर काम करती हैं, क्यों नहीं H T T P S protocol पर काम करती हैं। तो यहाँ पर आप ये जान लीजिए कि किसी वेबसाइट्स को H T T P S protocol पर काम करने के लिए उसे SSL सर्टिफिकेट लेना पड़ता है। SSL का पूरा नाम है सिक्योरिटी सॉकेट लेयर। तो किसी भी वेबसाइट्स को अगर ये सर्टिफिकेट मिल जाता है तो H T T P S protocol पर काम करती हैं। और ये सर्टिफिकेट लेने के लिए किसी वेबसाइट्स को कुछ मापदंड है, उस मापदंड को, उस पैमाने को पूरा करना पड़ता है, उसके बाद SSL सर्टिफिकेट मिलता है और SSL सर्टिफिकेट लेने के लिए कुछ चार्ज भी देना पड़ता है। तो इस कारण से अभी भी कुछ साइट्स हैं जो उस मापदंड को पूरा नहीं कर पाते हैं, इसलिए H T T P protocol पर ही काम करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर अब ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आप किसी ऐसे वेबसाइट्स के ऊपर सर्च कर रहे हैं या ब्राउज कर रहे हैं जो H T T P protocol पर काम करती हैं, तो आप यहाँ पर अपना कोई भी पेमेंट इन्फॉर्मेशन या पेमेंट डिटेल मत दीजिए। आप कुछ इस तरह साधारण ब्राउज कर सकते हैं, जैसे न्यूज़ पढ़ना, जोक पढ़ना, इस तरह के आप यहाँ पर ब्राउज कर सकते हैं। इसके अलावा आप कोई भी यहाँ पर अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन मत दीजिए। तो इस वीडियो में बस इतना ही और आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। तो मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।